पहले हम एक ऑब्जेक्ट को, पहले वाला जो स्फीयर है इसे सिलेक्ट करते हैं। तो इसे सिलेक्ट करने के बाद हम लोग ये जो थ्री एक्सिस देख रहे हैं इसे कहते हैं Pivot पॉइंट। तो दूसरा ऑब्जेक्ट जब सिलेक्ट करते हैं तो Pivot पॉइंट यहाँ पे आ जाता है। अभी प्रॉब्लम क्रिएट होता है। अभी हम लोग जब स्केल करते हैं तो यहाँ पे हम लोग बाउंडिंग बॉक्स, अभी हम लोग जब स्केल करते हैं तो ये जो दो ऑब्जेक्ट्स हैं ये स्केल तो होता है लेकिन ये, ये कुछ डिफरेंट तरीके से स्केल होता है। ये सिर्फ Pivot पॉइंट की वजह से, Pivot पॉइंट की नेचर को चेंज करके, मतलब यहाँ पे फाइव नेचर्स है, मतलब active element, median points, individual origins, three D cursor and bounding box centre. ये फाइव नेचर मतलब ये फाइव ऑप्शंस में डिफरेंट डिफरेंट रोल प्ले करता है स्केल और रोटेशंस के समय। मतलब अभी अगर आप इसे इंडिविजुअल ओरिजिन रखते हैं, नेक्स्ट स्केल या रोटेट करते हैं तो इसकी जो ओरिजिन है उसकी अक्रॉस में ये दोनों रोटेट और स्केल होता है। लेकिन अगर आप इसे मिड पॉइंट कर देते हैं तो इसकी जो मिड पॉइंट है, ये दोनों के मिड पॉइंट है, उस मिड पॉइंट से ये स्केल या रोटेट होगा। नेक्स्ट अगर आप इसे मीडियन पॉइंट करते हैं, सॉरी और को भी मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, आप चेंजेस देख पाओगे यहाँ पे एस, तो इसकी जो ए थ्री और फोर ऑब्जेक्ट्स होगा, जितने सारे ऑब्जेक्ट्स होगा उसकी जो मिड पॉइंट है वहां से ये स्केल होगा। लेकिन अगर आप इंडिविजुअली एक एक को स्केल या रोटेट करना चाहते हैं तो यहाँ से इंडिविजुअल ओरिजिन सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट और एक है एक्टिव एलिमेंट। एक्टिव एलिमेंट क्या है कि इस समय आपकी ये जो व्यू पोर्ट है इसमें कौन सी ऑब्जेक्ट आपकी एक्टिव है, ये ऑब्जेक्ट अभी एक्टिव है तो इसकी अक्रॉस ये स्केल या मैं जूम आउट, ये इसकी अक्रॉस से स्केल होगा। मतलब अभी जब स्केल करूंगा तो ये थोड़ा सा छोटा है, ये सबसे बड़ा है क्योंकि ये दूर की ऑब्जेक्ट्स है, और ये यहाँ पे जो पॉइंट है इसकी अक्रॉस ये स्केल और रोटेट कुछ भी, ये जो ऑब्जेक्ट एक्टिव होगा उसकी अक्रॉस से स्केल या रोटेट होगा। अगर ये ऑब्जेक्ट एक्टिव होता है तो रोटेट इस तरह से रोटेट होगा। अगर शिफ्ट शिफ्ट प्रेस करके इसकी एक्टिव पॉइंट को चेंज कर सकते हैं। मैं शिफ्ट प्रेस किया हूँ एंड लेफ्ट माउस क्लिक करता हूँ तो ये अभी एक्टिव है, तो इसकी अक्रॉस से रोटेट एंड स्केल होगा। तो ये ऑप्शंस आप 2.79, ये है Blender वर्जन 2.79, ये पहले की वर्जन, तो इसमें ये ऑप्शंस यहाँ पे होगा। यहाँ पे अगर एक्टिव एलिमेंट करते हैं तो जो एलिमेंट एक्टिव होगा इस समय उसके अक्रॉस ये स्केल या रोटेट होगा। नेक्स्ट यहाँ से मिड पॉइंट सेम सेम काम करता है, लेकिन इसकी जो ऑप्शंस है वो यहाँ पे है एंड न्यूअर वर्जन्स में यहाँ पे है, ये है Pivot पॉइंट। तो ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल करता है जब आप मॉडलिंग करते हो।